आपके पास motorola edge 30 series का कोई भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप वाईफाई कनेक्ट कैसे कर सकते हैं विदाउट password. तो यहाँ पे आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो वाईफाई जो भी कनेक्टेड होगा उसको आप क्लिक करके रखेंगे तो यहाँ सेटिंग ओपन हो जाती है वाईफाई की। तो आपको मैं दिखा देती हूँ कि अभी मेरे फ़ोन में ये वाला वाईफाई कनेक्टेड है ऑलरेडी, वाईफाई का नेटवर्क भी आ रहा है, ठीक है। तो अब आपके सामने पहले मैं इसको रिमूव कर लूँगी, फॉरगेट कर लिया, रिमूव कर दिया, यानी कि देख सकते हैं यहाँ पे ये रहा वो नेटवर्क, लेकिन कनेक्टेड नहीं है। अब आपको password नहीं पता है तो आप कैसे कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो इस कंडीशन में क्या करना है, आपको स्क्रॉल कर लेना है और यहाँ पे आपको स्कैनर का ऑप्शन देखने को मिलेगा प्लस पे, सॉरी ये रहा QR code प्लस, इस पे आप क्लिक करेंगे, आपका स्कैनर ओपन हो जाएगा। और यहाँ पे कोई एक ऐसा फ़ोन ले लेंगे जिसमें ऑलरेडी कोई वाईफाई कनेक्टेड है। तो यहाँ पे सेम नेटवर्क था ना, मैं यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करके शेयर पे क्लिक कर लूँगी ताकि QR code शो हो जाए। किसी के भी फ़ोन में आपको बस QR code शो करना है और ऐसे करके स्कैन करके कनेक्ट कर लेंगे इसको। तो देख सकते हैं QR code स्कैन करते ही ये कनेक्ट हो गया है, हमने कोई password वगैरह नहीं डाला और यहाँ पे नेटवर्क भी आ गया है, ठीक है। तो सेम नेटवर्क आपने कनेक्ट कर लिया इस टाइप से। और आपको अगर QR code शो करना है तो यहाँ पे आप सेटिंग पे जाएंगे, शेयर का ऑप्शन मिल जाएगा आपको, क्लिक कर लेंगे, आपका पैटर्न लॉक एंटर कर देंगे या फिर फिंगरप्रिंट जो भी ऐड ऑन है वो आप क्लिक कर लेंगे। और इसके बाद ये देख सकते हैं QR code शो हो जाएगा इस टाइप से और आप भी किसी को शेयर कर सकते हैं और कनेक्ट कर सकते हैं। इसके नीचे आपका password भी दिख जाता है आपको, जो भी वाईफाई का password है, ऐसे करके चेकआउट भी कर सकते हैं। इसके बाद बैक कर लेंगे। तो ये तो मैंने आपको बता दिया, स्कैनर यहाँ मिल जाएगा, QR code यहाँ मिल जाएगा। इसी टाइप से सेम प्रोसेस आपका, अ, हॉटस्पॉट का भी होता है, हॉटस्पॉट भी आप ऐसे करके कनेक्ट कर सकते हैं विदाउट password, ठीक है। और यहाँ पे भी आपको QR code स्कैनर का ऑप्शन मिल जाता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।